सो, स्वागत है गाइस मेरे यूट्यूब चैनल में FL studio with Kurfaat में, जहां पे आज हम लोग सीखने जा रहे हैं कि आप किस तरीके से अपने वोकल्स को ट्यून कर सकते हैं। जी हाँ, आप अपने वोकल्स को सुर में ला सकते हैं। मान लीजिए किसी सिंगर ने बेसुरा गा दिया, ठीक है, या फिर आपने ही बेसुरा गा दिया, अब आप टेंशन में आ जाओगे, भाई मैंने तो बेसुरा गा दिया, मैं क्या करूं, चलो ऑटो ट्यूनर लगा लेता हूं, अपना काम बन जाएगा। लेकिन आप नोटिस करते होगे ऑटो ट्यूनर जब भी आप लगाते हो तो वो साउंड अच्छा नहीं करता, बहुत ही अजीब सा साउंड करने लगता है। तो इसी चीज के लिए बना है मैनुअल ट्यूनर, या तो हम लोग बोल सकते हैं कि newtone. एक प्लगइन आता है newtone, जिससे आप क्या कर सकते हैं कि आप बेसुरे को भी सुर में ला सकते हैं, चाहे जितना भी बेसुर क्यों ना हो वो इंसान सुर में आ जाएगा। लेकिन कोशिश करना है अच्छा गाने का भी, ठीक है, उसके साथ ये प्लगइन और अच्छा काम करेगा। तो जो भी मेरे से पर्सनली सीखना चाहते हैं, चाहते हैं कि हाँ मेरे साथ वो पर्सनली सीखे, मुझसे ऑनलाइन सीखे, तो हमारा एक ऑनलाइन क्लास चल रहा है। आप सिंपली क्या कर सकते हो, उसे जाके अभी ज्वाइन कर सकते हो। ये कोर्स पचास हजार रुपए का है, बट कुछ समय के लिए मैंने इसका प्राइस रखा हुआ है टेन थाउजेंड इस अक्टूबर तक, ठीक है, दशहरा तक। अगर आप सीखना चाहते हो, एकदम कंफर्म हो कि मेरे से सीखना ही है, तो अभी के अभी जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि बाद में इसका जो प्राइस है फिर से पचास हजार रुपए हो जाएगा। तो फिर इतने अच्छे मतलब ऑफर को क्यों छोड़ना चाहिए, अभी जाइए और अभी इस नंबर पर जाके कांटेक्ट कीजिए और ज्वाइन कीजिए। अब हम लोग आते हैं अपने मुद्दे पे, ठीक है, जो हम लोग कर रहे थे। तो सबसे पहले अपने को क्या करना है, यहाँ पे हम लोग को कुछ वोकल्स चाहिए होगा। तो चलो मैं रैंडम कुछ भी रिकॉर्ड कर लेता हूँ, ठीक है, बहुत सिंपल है, बहुत मुश्किल नहीं है, ठीक है, newtone में। अब देखिए पहले हम लोग रिकॉर्ड कर लेते हैं, तो कुछ भी वोकल्स अपने को चाहिए होगा। Hello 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 hello, mic check, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग रिकॉर्ड करते हैं ऑडियो, चलिए इसी पे करते हैं। ओके, गेन बहुत ज़्यादा है, मेरे को गेन कम करना पड़ेगा, फिर मैं वापस उतना कर दूंगा। ओके, ये ये ओ। अब जैसा कि आप सुन सकते हो, एक बार देख भी सकते हो कि जब मैंने इस वोकल को रिकॉर्ड किया है तो वो बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट नहीं है अपने सुर पे। एक बार सुनाते हैं हम आपको। ये ये ओ। ऑलराइट, जैसा कि आप लोग सुन सकते हो ये बहुत अच्छा साउंड नहीं कर रहा। तो अब क्या करेंगे, अब हम टेंशन में आ जाएंगे, सीधे वोकल मिक्सिंग करने पे हम लोग उतर जाते हैं। नहीं, देखिए यही आप लोग गलती कर देते हैं। वोकल मिक्स करने के पहले वोकल ट्यूनिंग कीजिए, ठीक है, पहले उसको सुर में लाइए, डायरेक्ट वोकल मिक्सिंग कीजिएगा फिर आप उसको सुर में लाइएगा तो बिगड़ जाएगा। तो आप नॉर्मली ज़्यादातर ऑटो ट्यूनर लगा के छोड़ देते हैं, नहीं, ऐसा नहीं करना है। सही तरीका क्या है कि पहले आप उसको मैनुअली खुद से ट्यून कीजिए, सुर में लाइए और उसके बाद ही फिर आप जाके ऑटो ट्यूनर लगाइए, तब ऑटो ट्यूनर आपको अच्छा लगेगा। दिखाते हैं हम कैसे। सबसे पहले आपको मैनुअल ट्यूनर इसमें खोलना है newtone, तो क्या करेंगे, तो सिंपली आप क्या करेंगे, यहाँ पे साइड में आ जाएंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा पिच करेक्ट सैंपल, इसको आप क्लिक कर देंगे। ओके, अब इसे बड़ा कर लेते हैं। अब देखिए क्या हो गया। ये ये ओ ओके तो मैं आज आप लोग को दो मेथड बताऊंगा, दोनों ही मेथड बहुत अच्छे हैं। पहला मेथड जो अपना है वो बहुत ही बेसिक है और सेकंड मेथड थोड़ा प्रोफेशनल है। आपको दोनों मेथड ही सीखना चाहिए। हो सकता है कभी आप हड़बड़ी में हो तब आप पहला मेथड लगा दो, लेकिन जब आप कोई प्रोफेशनल प्रोजेक्ट कर रहे हो तो उसके लिए आपको सेकंड मेथड लगेगा। तो पहला मेथड हम लोग सीखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग को पता करना होगा कि गाना अपना किस स्केल में है। तो let's see किस स्केल में है। गाना अपना है ए माइनर में, राइट, ए माइनर के अंदर। तो ठीक है, हमें पता है मेरे गाने का स्केल ए माइनर है। तो सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए कैंची वाला ऑप्शन है ना, यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे चले जाएंगे स्केल, और ये देखिए मेजर और माइनर है। तो सिंपली आपको क्या करना है, इसको माइनर में ए माइनर में लगा देना है और ये ऑटोमेटिक इसको डिटेक्ट कर लिया है कि हाँ भाई ये ए माइनर स्केल में अपना गाना है। ठीक है, तो इसे हमने क्लिक कर दिया। अब क्या करेंगे, कैंची पे जाएंगे और इसको कर देंगे स्नैप टू स्केल। ठीक है, बेसिकली क्या होगा, ये जो हमारे नोट्स है, जो हमारा ए माइनर के अंदर जो जो नोट्स आता है ना, उसके अंदर इसको ये ऑटोमेटिक घुसा देगा, आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा। और सिंपली आप क्या कर सकते हो, आप सेंटर वाले टूल का, वेरिएशन वाले टूल का यूज करके एक टेक्सचर दे सकते हो आप वोकल को। देखिए, ये ये ओके, ये था हमारा पहला मेथड। अब दूसरा जो मेथड है वो थोड़ा सा प्रोफेशनल मेथड है। अब मैं आपको बताता हूँ क्या करना होगा उसके लिए। ये तो बहुत ही बेसिक था कि आपने सिंपली ऊपर नीचे कर दिया, वेरिएशंस को छेड़ दिया, ट्रांजिशंस को छेड़ दिया, तीन ही नॉब का यूज करके और स्नैप टू स्केल का यूज करके इसे स्केल में डाल दिया। अब जो चीज़ है ध्यान से समझिएगा, ये जो ट्रिक है सेकंड मेथड जो मैं आप लोग को बोल रहा हूँ, उसके लिए आपको ना स्केल बनाना आना चाहिए कम से कम। ठीक है, स्केल कैसे बनता है, जो मैंने आपको बताया था ना ये चीज, whole tone, half tone, full tone, semi tone, जो ये सब मैं बता रहा था आपको। देखिए जैसे मैंने आपको बताया था ना मेजर स्केल फॉर्मूला, ठीक है, तो कैसे था ये whole tone, whole tone, half tone, whole tone, whole tone, whole tone, half tone. ठीक है, उसी तरीके से माइनर स्केल था, माइनर स्केल फॉर्मूला। अगर आपको स्केल बनाने नहीं आता है तो कोई बात नहीं, मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना रखा है। सिंपली आप डिस्क्रिप्शन में जाके चेक इट आउट कर लो, उस वीडियो को जाके देख लो, आपको समझ आ जाएगा कि इसको हमें कैसे बनाना है इस फॉर्मूला के थ्रू। एक बार आप स्केल बनाना सीख गए तो फिर आप यहाँ पे बहुत अच्छा ट्यूनिंग कर सकते हो। मैं बताता हूँ कैसे, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि इस गाने में कौन कौन नोट्स आते हैं। कौन कौन नोट्स मतलब क्या होता है, जो उजला और ये जो काला की दिख रहा है ना, इन सबको हम लोग नोट्स बोलते हैं। तो बेसिकली जो ये हमारा स्केल जो है ए माइनर, उसके अंदर सारे व्हाइट नोट्स आते हैं, टोटल व्हाइट नोट्स। तो अगर हम लोग इसको पकड़ के सिर्फ व्हाइट पे कहीं भी रख देंगे ना तो फिर ये सही ही रहेगा। ठीक है, मान लीजिए हमने इसे यहाँ रख दिया, इसे हमने यहाँ रख दिया, इसे हमने यहाँ रख दिया, तब भी ये सही बजेगा। देखिए, ये ये ऐसे कर देते हैं। ओके, इस तरीके से आप इसका सूट चेंज कर सकते हो। और मैं बता देता हूँ, इस पर जैसे ही आप डबल क्लिक कर दोगे तब ये बड़ा हो जाएगा, ठीक है। फिर डबल क्लिक कर दोगे तो ये छोटा हो जाएगा, लेकिन बाहर आके आपको डबल क्लिक करना होगा, ठीक है। और किसी भी नोट्स के अंदर आपको घुसना है तो आप डायरेक्टली आप इस पर घुस सकते हो। दूसरा ये देखिए, मेरे तरफ देखिएगा भैया जी, हेलो हेलो, इधर ये देखिए जो है ना माउस का आपका, तो ये जो राइट क्लिक होता है ना, राइट वाला क्लिक, उस पर आप जैसे ही आप इसे क्लिक करोगे तो आप नोटिस करना ये एकदम परफेक्ट पिच पे आ जाएगा, ठीक है, एकदम बीचों बीच आ जाएगा। ये देखिए दिखा, आते हुए अभी दिखा था, ये देखिए दिखा इस तरीके से। तो आप इसे परफेक्ट पिच एकदम, मतलब इस नोट पे एकदम सीधा आप उसे ला सकते हो। अब इस पर डबल क्लिक करेंगे, इसको थोड़ा हम समझा देते हैं आपको क्या क्या है। देखिए इससे आप अपने वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हो, ठीक है। ये आगे के ट्रांजिशंस के लिए कि आप ट्रांजिशंस कैसा चाहते हो, कहाँ से स्टार्ट चाहते हो, fade in fade out type का है, ये भी वही चीज़ है, ठीक है। आप देख सकते हो ये जो आपका लाइन है इसके साथ छेड़छाड़ किया जा रहा है, है ना। देखिएगा, दिखा कितना दबा हुआ रहेगा, देखिए एक बार सुना देते हैं, ठीक है। ओके, ज़्यादा अंतर नहीं है, हल्का सा अंतर है, बट वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। माइनर माइनर चीज़ से ही अच्छा होता है वोकल। अब अब यहाँ पे देखते हैं ये जो चीज़ है अपना, ये अपना ट्रांजिशन वाला चीज़ है। सी, जब हम इसे ऐसे करेंगे तो आप कितना फ्लैट चाह रहे हो, कैसा चाह रहे हो, उस चीज़ को आप यहाँ से मेंटेन कर सकते हो अपने इस नोट्स को, ठीक है। अब सिंपली देखिए, इतना इसको है ना हम लोग कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाते हैं, ये बहुत ही सिंपल। तो मैं इसे डबल क्लिक करूंगा। अब मैं अगर चाहूँ कि सुर को चेंज करना तो सिंपली क्या करूँगा, यहाँ पे देखिए कैंची वाला टूल होगा, स्लाइस टूल, ठीक है। स्लाइस टूल का यूज़ कीजिए और इसको काट दीजिए सारे नोट्स को, लाइक this. फोर बीट्स में काट दिया हमने इसे सभी को। अब हम चाहते हैं इसका सुर चेंज करना तो हम लोग वो भी कर सकते हैं जगह जगह पे। चलिए इसको स्लाइस टूल को हटा दिए कट करने के बाद। अब थोड़ा सुर बदल देते हैं, देखिए सुर पूरा चेंज हो जाएगा। देखिए पहले डबल क्लिक, इसको भी डबल क्लिक, इसको भी डबल क्लिक, इसको भी डबल क्लिक, और किससे, राइट वाले की से एकदम देखिए इस लाइन के अंदर ये बैठ जाएगा, ठीक है। अब देखिए थोड़ा अजीब हो गया ये, कोई बात नहीं। ओके, इसको ऐसा रखते हैं, ये ज़्यादा हो गया, ये भी ऐसे रखते हैं, ये ऐसे ही ठीक है। इसको देखते हैं। ओके, आई थिंक मेरा वाला जो पार्ट था वो बहुत अच्छा था, <laughs> ठीक ठाक था वो, ठीक है। उसे ये और सुर में ला रहा है, परफेक्ट नोट पे बैठा दे रहा है। And we can use this centre button. और वेरिएशंस को अगर एकदम डाउन कर दोगे तो एकदम जो एक रैपर होते हैं ना, वो थोड़े ट्रेविस स्कॉट टाइप के, ये हल्का उस टाइप का वाइब देने लगेगा। सी ये है, ये ऐसा कुछ करते हैं, पूरा गाने का सुर ही चेंज है ना। अब देखिए यहाँ पे मज़ा नहीं आया, इससे हारमोनी आप क्रिएट कर सकते हो। ओके, ये ये सुर चेंज हो गया, मज़ा आ गया। अब क्या कर सकते हैं हम लोग, सिंपली इसे छोटा किए। देखिए ये तो मेरा ट्रायल वर्जन में, अगर आपका ये ट्रायल वर्जन में नहीं तो डायरेक्ट आप इसे क्लिक करके यहाँ से इसे पकड़ के यहाँ आप ला के उठा के रख सकते हो, ये इस जगह पे आ जाएगा। अदरवाइज अगर आपका newtone ट्रायल वर्जन में और आप फिर भी आप इसे यूज़ करना चाहते हो तो बिल्कुल आप कर सकते हो। newtone जैसे आपने यहाँ लोड कर रखा है, उसके नीचे जस्ट एडिशन आप लोड कर दो एडिशन को, और ध्यान रखना कि दोनों ही मास्टर में एक साथ अपलोडेड हो, ठीक है, सॉरी मतलब लोडेड हो, एक ही मतलब चैनल रैक में हो, राइट। अब क्या करेंगे, सिंपली इसको इधर कर देंगे, इसका रिकॉर्ड का बटन ऑन कर देंगे और इसे एक बार हम लोग प्ले कर देंगे ऐसे। ये ये वो that's it, हो गया। कट किए, सिंपली अब इसको पकड़ेंगे और यहाँ पे खींच के ले आएंगे, ठीक है। आप नोटिस कर पा रहे होंगे दोनों में सेम एरो है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे भी पकड़ के लाने के लिए वही एरो है, यहाँ पे भी पकड़ के लाने के लिए वही एरो है, ठीक है। अगर आपका ये ट्रायल वर्जन में नहीं है तो डायरेक्टली आप इसे क्लिक करके आप नीचे ला सकते हो यहाँ पे सीधे अरेंजमेंट सेक्शन में। अदरवाइज ये तरीका है कि आप एडिशन का यूज़ करके आप इसे यहाँ ला सकते हो। ओके, अब मैं इसे कट कर रहा हूँ, अब एक बार सुनता हूँ इसे। ये ये थोड़ा हारमोनी टाइप का हो गया लास्ट में, ठीक है। सो गाइज आप इस तरीके से वोकल की ट्यूनिंग कर सकते हैं, आप और भी अपना एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं, वो डिपेंड करता है कि आप कैसा गाना बना रहे हैं, उस हिसाब से आप बहुत ईजी तरीके से बहुत ईजिली इसको आप यूज कर सकते हो newtone को। जो भी मुझसे ऑनलाइन सीखना चाहते हैं सिंपली क्या कर सकते हैं, इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पर कॉन्टैक्ट करिए। अभी जो फीस है कोर्स की वो टेन थाउजेंड, ये फिर से पचास हजार हो जाएगा नेक्स्ट मंथ। तो प्लीज अगले महीने ये नहीं बोलिएगा कि सर आपने टेन थाउजेंड बोला था फीस का दाम तो अभी पचास हजार आप क्यों ले रहे हो। अगर आपको करना ही करना है मेरे साथ कोर्स, आपको सीखना ही है मुझसे, तो सिंपली आप अभी के अभी जाओ रजिस्टर कर ही लो। इस मौके को आप लोग छोड़ो मत, क्योंकि ये मौका फिर आपको दोबारा मिलेगा नहीं। चलिए फिर मिलते हैं अब अपने अगले वीडियो में। उम्मीद करते हैं आपको मेरा ये वीडियो समझ में आ गया होगा, आपको ये चीज newtone वाला फंडा आपको समझ में आ गया होगा। अगर मुझसे कुछ गलती हो गई तो प्लीज मुझे उसके लिए माफ कर दीजिएगा, लेकिन कमेंट में बताइएगा जरूर कि मुझसे क्या गलती हो गई है, ताकि मैं उसे अगले वीडियो में अपने सुधार सकूं। Thank you so much, मिलते हैं अगले वीडियो में।